Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं चना दाल की कचौड़ी। तो आइए देखते हैं कि इसका आप डो और आटा कैसे बनाएँगे। तो इसके लिए आपको 250 ग्राम्स maida में 70 ग्राम्स घी ऐड करना होगा ताकि आपकी जो कचौड़ी है वो खस्ता बने और नमक डाल के एक नरम आटा तैयार करिए। filling बनाने के लिए 250 ग्राम्स ऑफ़ चना दाल लीजिए, उसे 2-3 घंटे पानी में सोक करने के बाद मिक्सर में डालकर कोर्सली ग्राउंड करिए। अब एक पैन में तेल गरम कीजिए, उसमें half tea spoon zeera, half teaspoon soaf और half tea spoon hing डाल दीजिए। अब इसमें half tea spoon हल्दी ऐड करिए और जो आपने मिक्सचर तैयार किया था उसे इसमें ऐड करके अच्छे से मिला दीजिए। अब इसे हमें कुछ 20 टू 25 मिनट्स के लिए अच्छे से भूनना होगा। स्लो फ्लेम पे आप इसे भूनिए और 20 मिनट्स बाद इसमें आप amchur powder, redchilli और हल्दी डाल दीजिए। अब इसे फिर से कुछ देर के लिए भूनिए जब तक कि यह पूरा पानी इसका सूख नहीं जाता। 20-25 मिनट भूनने के बाद यह इस तरह से दिखेगा। अब आपने जो आटा तैयार किया था उसकी छोटी-छोटी लोई तोड़ लीजिए और उसमें अच्छे से जो filling बनाई है उसे फिल करके पैक कर दीजिए। सील करने के लिए पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको उसे ऐसे ही हाथों से सील करना होगा। अब आपकी कचौड़ी तेल में तलने के लिए तैयार है। एक कढ़ाई में तेल गरम कीजिए और उसमें एक साथ दो या तीन कचौड़ी डाल दीजिए। अब इसे स्लो फ्लेम पे कुक कीजिए जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर का नहीं हो जाता। और ये देखिए आपकी चना दाल की कचौड़ी तैयार है। अब आप इसे ग्रीन चटनी, रेड चटनी, कर्ड और थोड़ा सा सेव डाल के सर्व कर सकते हैं। Thanks for watching.